हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरी यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं सिर्फ और सिर्फ IRFC के बारे में। दो रिपोर्ट मैं आपको इस वीडियो के थ्रू दिखाने वाला हूं। दोनों ही रिपोर्ट में अगर आप देखोगे तो IRFC के टारगेट्स बताए गए हैं डायरेक्टली, यानी कि अगर आप देखोगे तो पर्टिकुलरली दोनों ही रिपोर्ट में आपको 2022, 23, 24, 25, 2030 यानी कि शॉर्ट टर्म के लिए, मीडियम टर्म के लिए और लॉन्ग टर्म के लिए अगर आपने यहाँ पे प्लानिंग की है तो आप वो कौन से टारगेट्स हैं जो कि हिट हो सकते हैं और जो आपको माइंड में रख के चलने चाहिए और पूरी रिसर्च के साथ। तो मैं दो रिपोर्ट दिखाने वाला हूँ, कमेंट करके आप ये बताना कि आपको कौन सी रिपोर्ट सही लग रही है और आपको कौन से टारगेट सही लग रहे हैं। तो वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है अगर आपके पास IRFC का शेयर है या फिर आप उसमें प्लान कर रहे हो इन्वेस्टमेंट करने का। वीडियो अगर यूजफुल लगे तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। जल्दी से एक बार सिनेरियो जान लेते हैं IRFC का। फ्राइडे की जब क्लोजिंग हुई तो आपको करीबन डेढ़ परसेंट के आसपास का अपसाइड मूवमेंट, ये अच्छी चीज़ थी कि जो वीकली क्लोजिंग हुई आपको पॉजिटिव वे में होते हुए नजर आई। बाईस रुपये चालीस पैसे के आसपास की क्लोजिंग आपको यहाँ पे देखने को मिली है, यानी कि ये जो शेयर है वो आपको बाईस तेईस के लेवल से ऊपर जाते हुए दिखाई नहीं दे रहा है। पिछला अगर हम यहाँ पे एक महीना देखें तो कोई मूवमेंट नहीं है, करीबन पॉइंट टू टू परसेंट का ही अपसाइड मूवमेंट है और शेयर भाई वहाँ आपको बाईस रुपये, बाईस रुपये दस पैसे, पाँच पैसे के आसपास ही ट्रेड करते हुए दिखाया है। और पिछला छः महीना तो बहुत ही ज़्यादा ख़राब गया है, पिछले छः महीने में नेगेटिव दस परसेंट के रिटर्न्स हैं, यानी कि अगर आप देखोगे तो बिल्कुल भी अच्छा परफॉर्म नहीं किया है पिछले छः महीने में। और अगर हम यहाँ पे एक साल के रिटर्न्स देखें तो केवल और केवल छः परसेंट के रिटर्न्स हैं, यानी कि अगर आप देख पा रहे होगे इतनी ज़्यादा बेहतरीन कंपनी होने के बाद भी ये जो शेयर है वो चल नहीं पा रहा है और इसमें अगर आप देखोगे तो मूवमेंट नहीं आ पा रहा है। एक बार जल्दी से शेयर होल्डिंग पैटर्न पर नजर डालें तो आप यहाँ पे देख पा रहे होगे 86% से भी ज़्यादा की होल्डिंग प्रमोटर्स की है, सबसे बड़ी दिक्कत। फिर दो परसेंट की म्यूचुअल फंड्स की और one point one six percent की डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस और one point one two percent की एफ I I की होल्डिंग्स आपको यहाँ पे देखने को मिल रही है। अब यहाँ पे आप एक चीज़ अगर आप नोटिस करोगे तो जो म्यूचुअल फंड्स हैं वो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे अपनी जो होल्डिंग्स है वो धीरे-धीरे कम कर रहे हैं, यानी कि बड़े पोर्शन में नहीं तो लेकिन आपको यहाँ पे थोड़ा-थोड़ा सा जो अमाउंट है वो आपको कम करते हुए नजर आ रहे हैं। आप यहाँ पे देख पा रहे होगे जनवरी से लेके अगर आप देखोगे तो मार्च तक, दूसरे साल के मार्च तक आपको यहाँ पे जो एक टाइम पे तीन परसेंट से भी ज़्यादा की होल्डिंग थी वो अब दो परसेंट के आसपास ही देखने को मिल रही है। वहीं अगर हम फॉरेन इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर्स के बारे में बात करें यानी कि एफ I तो यहाँ पे सीन उल्टा है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो मार्च में 1.14 था, फिर इन्होंने आधी के करीबन अपनी होल्डिंग्स कर दी थी, यानी पूरा ही माल बेच दिया था, थोड़ा सा बचा था। उसके बाद अगर आप देखोगे तो यहाँ पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे आपको इंप्रूवमेंट देखने को मिला है। तो ये दो सिनेरियोज हैं जो कि काफ़ी हद तक यहाँ पे आने वाले टाइम में भी यूजफुल रहने वाले हैं। अब कंपनी के रेवेन्यू वगैरह के बारे में हम आगे बात करेंगे, उससे पहले रिपोर्ट में अगर आप मैं लेके चलूँ तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा IRFC share price target 2022, 23, 24, 25, 2030, निवेश करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। यानी कि जो बेसिक क्वेश्चन होता है इस रिपोर्ट में उसी का आंसर दिया गया है कि टारगेट क्या होंगे और इसमें हम इन्वेस्ट करें या फिर नहीं करें। तो अब जो पार्ट है वो थोड़ा सा आप अच्छे से देखेंगे तो आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी। यहाँ पे आप देखो, भारतीय रेलवे इस कंपनी को धन के लिए वापस कर देता है जब वे पूंजी व्यय व्यय करते हैं। यानी कि ओवरऑल इनके काम के बारे में यहाँ पे बताया जा रहा है कि कैसे जो कंपनी है वो डेट लेती है और उसके बाद यहाँ पे जब उस पैसे का यूज़ हो जाता है तो उसके बाद वो रिटर्न करती है और इस पर्टिकुलर बिजनेस के थ्रू अच्छा खासा रेवेन्यू यहाँ पे आपको जो कंपनी है वो जनरेट करते हुए नज़र आती है। अब काम तो हमें ऑलरेडी पता ही है कि क्या करती है क्या नहीं है, मैं डायरेक्टली अपने टारगेट्स पे लेके चलता हूँ। यहाँ पे अगर आप देखोगे इस पर्टिकुलर रिपोर्ट में जो 2022 का टारगेट है, यानी कि इस साल में आपको 30 रुपये तक के टारगेट देखने को मिल जाएंगे। यानी कि जो 22 रुपये के आसपास शेयर चल रहा है वो आपको 30 रुपये तक का मूवमेंट दिखा सकता है इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग। वहीं अगर आप देखो तो 35 रुपये तक का भी उछाल आ सकता है अगर सारा सिनेरियो सही हो जाता है, प्रमोटर्स अपनी थोड़ी सी होल्डिंग कम कर देते हैं, ओएफएस वाला सिनेरियो भी हो जाता है, तो आपको 35 रुपये इस साल में ये जाते हुए नज़र आ सकता है। 2023 का पहला टारगेट 40 रुपये का रहेगा और 2023 में आपको 50 रुपये के लेवल्स भी देखने को मिल सकते हैं इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग। वहीं 2025 में अगर आप देखोगे तो पैंसठ से 70 रुपये तक के लेवल देखने को मिल सकते हैं, यानी कि तीन साल में यहाँ पे जो 22 रुपये वाला शेयर है इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग 70 रुपये तक पहुँच सकता है। और वहीं अगर हम लॉन्ग टर्म के हिसाब से देखें यानी कि 2030 तक के, तो 220 रुपये तक के टारगेट आपको इस पर्टिकुलर स्टॉक में देखने को मिल सकते हैं। तो डेफिनेटली आपको यहाँ पे एक एक सारी चीज़ें बता दी कि किस अकॉर्डिंग कैसा मूवमेंट आ सकता है। अब आपने एक चीज़ तो देखी होगी, इस रिपोर्ट में भी आपने देखा होगा कि इन्होंने भी ये नहीं बताया कि जो IRFC वो एकदम से रॉकेट बन जाएगा। उन्होंने भी जो टारगेट्स बताए हैं वो एकदम सीधे और सिंपल से और रियलिस्टिक टारगेट्स दिखाई देते हैं। ठीक है, तो ये हो गई एक रिपोर्ट। अब मैं आपको लेकर चलता हूँ दूसरी रिपोर्ट पे, वहाँ पे आपको और ज़्यादा क्लैरिटी मिलेगी। यहाँ पे आप देखो IRFC share price target 2023।
तो इस टेबल में अगर आप देखोगे तो 2022, 23, 25, 26, 30 तक का जो भी टारगेट्स हैं, पहले टारगेट और दूसरे टारगेट दोनों ही देखने को मिल रहे हैं। एक एक करके मैं आपको बताता हूँ। 2022 में इन्होंने बोला है कि अट्ठाईस रुपये के लेवल्स जो हैं वो देखने को मिल सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा तीस रुपये तक ये शेयर जा सकता है इस साल। सेम आपको पहले वाली रिपोर्ट में, तो कोई डिफरेंस नहीं है। फिर यहाँ पे अगर आप देखोगे तो 2023 का बोला गया है कि 35 से 38 रुपए तक के बीच में आपको लेवल्स देखने को मिल सकते हैं, जबकि वहाँ पे इसको थोड़ा सा 50 रुपए तक ले जाया गया था। फिर अगर आप देखोगे तो 2025 में इन्होंने बताया है कि उनचास से सत्तावन रुपए तक के लेवल्स जो हैं वो ये शेयर आपको दिखा सकता है। और वहीं अगर हम 2026 के बारे में बात करें तो बासठ से अड़सठ रुपए तक के लेवल्स जो हैं वो क्रॉस हो सकते हैं। और 2030 का इन्होंने जो टारगेट बताया है तो 75 से 80 रुपए के टारगेट बताए हैं, जबकि अगर आप देखोगे तो पहली रिपोर्ट में आपको 70 रुपए के टारगेट तो 2025 में ही बता दिए गए थे। अब जिस अकॉर्डिंग मूवमेंट है तो जिस अकॉर्डिंग ये शेयर प्राइस दिखा रहा है, यानी कि अगर आप देखोगे इसमें अगर कोई चेंजेस नहीं करती है मैनेजमेंट तो डेफिनेटली मुझे भी लगता है कि दूसरी ही रिपोर्ट आपको देखने को मिलेगी, जो टारगेट्स है वही अचीव होंगे अगर मैनेजमेंट कुछ भी चेंजेस नहीं करती है तो। लेकिन अगर इसमें चेंजेस कर दिए जाएं वो भी टाइमली, यानी कि प्रमोटर्स अपनी होल्डिंग्स डिक्रीज कर दे, ओएफएस आ जाए, साथ ही साथ जो डिविडेंड और बोनस मिलता है वो मिलने लग जाए, तो डेफिनेटली जो पहली बारी रिपोर्ट के टारगेट्स हैं मुझे वो अचीवेबल दिखाई देते हैं लॉन्ग टर्म में। अब मैंने आपको दोनों ही रिपोर्ट दिखाई है, अब आपको क्या लगता है इन दोनों रिपोर्ट में से कौन से टारगेट IRFC टच कर सकता है और कौन-कौन से पीरियड के टारगेट आपको लगते हैं कि बहुत ही ईजिली अचीव हो सकते हैं? तो आप कमेंट बॉक्स में बताइए सो that मुझे भी यहाँ पे क्लैरिटी मिले और यहाँ से और ज़्यादा लोगों की भी हेल्प हो सके, वो भी उस अकॉर्डिंग अपनी यहाँ पे इन्वेस्टमेंट जर्नी है उसको प्लान कर सकें। बाकी ओवरऑल कंपनी तो बिल्कुल अच्छी नज़र आती है, आप यहाँ पे देख ही पा रहे हो इसके फंडामेंटल्स वगैरह, रेवेन्यू वगैरह सब कुछ आपको पता ही है, तो वो चीज़ हम रिपीट नहीं करने वाले हैं। वीडियो में मैंने आपको ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन और क्लैरिटी देने का ट्राई किया है सो that आपको एग्जैक्ट पॉइंट की नॉलेज मिल जाए। वीडियो अगर यूजफुल और इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।